हेलो दोस्तों, RK MixEntertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हुए pakistan vs zimbabwe के बीच में फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी मैच में जिम्बाब्वे ने टॉस जीते हुए पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और पाकिस्तान को गेंदबाजी का न्योता दिया। दोस्तों, जिम्बाब्वे ने जैसे थर्ड ओडीआई मैच में सोचा था कि वो इस हिसाब से परफॉर्मेंस देगी, क्योंकि उन्होंने थर्ड जो ओडीआई मैच हुआ था वो मैच काफ़ी अच्छा खेला था, उन्होंने काफ़ी अच्छा खेल के उन्होंने वो मैच जीता भी था। उसी तरीके से उन्होंने आज बैटिंग का फैसला किया दोस्तों। और जिम्बाब्वे का ये फैसला ये तो नहीं कह सकते कि ज़्यादा बेकार था, लेकिन वो मैच तो हार गए हैं। पाकिस्तान ये मैच छः विकेटों से जीत गया, लेकिन जिम्बाब्वे ने एक एवरेज परफॉर्मेंस ज़रूर की है दोस्तों। दोस्तों, आज जिम्बाब्वे एक सौ छप्पन रन बनाए और पाकिस्तान ने उसके जवाब में एक सौ सत्तावन रन चार विकेट खोकर चेज भी कर लिए। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ आज के मैच में क्या-क्या हुआ। दोस्तों, जिम्बाब्वे की टीम जब पहले टॉस जीतकर बैटिंग करने पिच पर उतरी तो उनकी शुरुआत थोड़ी बेकार ही रही, क्योंकि उनका जो पहला विकेट था वो जिम्बाब्वे के कुल स्कोर पाँच रन पर गिरा था, जो कि छिबाबा के रूप में था। छिबाबा ने आउट होने से पहले दो गेंदें खेली और बिना कोई रन बनाए पवेलियन लौट गए और उनका विकेट हसनैन ने लिया। उसके बाद जिम्बाब्वे का दूसरा विकेट जिम्बाब्वे के कुल स्कोर चौंतीस रन पर गिरा, जो कि ब्रेंडन टेलर के रूप में था। दोस्तों, ब्रेंडन टेलर ने आउट होने से पहले तेरह गेंदों पर बीस रन बनाए तीन चौकों की मदद से और उनका विकेट हरीश रोफ ने लिया। दोस्तों, उसके बाद जिम्बाब्वे का तीसरा विकेट जिम्बाब्वे के कुल स्कोर सत्तर रन पर गिरा, जो कि सीन विलियम्स के रूप में था। सीन विलियम्स ने आउट होने से पहले चौबीस गेंदों पर पच्चीस रन बनाए चार चौकों की मदद से और उन्हें उस्मान कादिर ने बोल्ड किया। उसके बाद जिम्बाब्वे का चौथा विकेट जिम्बाब्वे के कुल स्कोर सतासी रन पर गिरा, जो कि रजा के रूप में था। रजा ने आउट होने से पहले पांच गेंदों पर सात रन बनाए एक चौके की मदद से और इनका विकेट रियाज ने लिया। उसके बाद जिम्बाब्वे का पांचवा विकेट जिम्बाब्वे के कुल स्कोर एक सौ बाईस रन पर गिरा, जो कि रियान बर्फ के रूप में था। दोस्तों, सॉरी, रियान बुरी के रूप में। रियान बुरी ने आउट होने से पहले पंद्रह गेंदें खेली और आठ रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के और इन्हें हरीश रऊफ ने ही बोल्ड किया। दोस्तों, उसके बाद जिम्बाब्वे का छठा और लास्ट विकेट जिम्बाब्वे के कुल स्कोर दोस्तों जो गिरा था वो था एक सौ छप्पन रन पर दोस्तों, और वो था चिगुम्बुरा के रूप में। चिगुम्बुरा ने आउट होने से पहले तेरह गेंदों पर थोड़ा अच्छा खेला और इक्कीस रन बनाए, जिसमें दो चौके और एक छक्का शामिल था और दोस्तों इनका विकेट रियाज ने लिया। दोस्तों, जिम्बाब्वे का कोई विकेट नहीं गिरा और जिम्बाब्वे की तरफ से मदवीरे अड़तालीस गेंदों पर सबसे अच्छी और सबसे तूफानी पारी खेलते हुए सत्तर रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में नौ चौके और एक छक्का लगाया दोस्तों। दोस्तों, इसके बाद जिम्बाब्वे का जैसे मैंने बताया कोई विकेट नहीं गिरा। ये कोई लास्ट विकेट था दोस्तों, जो मैंने इससे पहले चिंगुम्बुरा का बताया था, वो भी बीसवें ओवर की लास्ट गेंद पर गिरा था। और सबसे अच्छी पारी जिम्बाब्वे की तरफ से मदवीरे ने खेली दोस्तों। जिम्बाब्वे ने इस प्रकार आज के मैच में पहले खेलते हुए 20 ओवर में 6 विकेट खोकर एक सौ छप्पन रनों का टारगेट रखा और पाकिस्तान के सामने जीत के लिए एक सौ सत्तावन रनों का टारगेट रखा। दोस्तों ये तो नहीं कहते ये टारगेट ज़्यादा ही बुरा है और या ज़्यादा ही अच्छा है जिसमें जीत ही जीत निश्चित हो या हार ही हार निश्चित हो, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक एवरेज स्कोर कर सकते थे, जिम्बाब्वे की टीम लड़ सकती थी पाकिस्तान से, लेकिन उन्होंने इतना जो बॉलर्स ने उनका बिल्कुल साथ नहीं दिया और ये मैच वो जिम्बाब्वे ने खो दिया। दोस्तों आज पाकिस्तान की बॉलिंग एवरेज रही, उन्होंने ज़्यादा विकेट भी नहीं लिए, ना ज़्यादा उनके ऊपर जिम्बाब्वे पे प्रेशर डाला, एक एवरेज बॉलिंग रही, ना ज़्यादा अच्छी और ना ज़्यादा बुरी। दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद हसनैन ने चार ओवर में 25 रन देकर एक विकेट लिया, हरीस रऊफ ने चार ओवर में 25 रन देकर दो विकेट, फ़हीम अशरफ ने चार ओवर में 35 रन देकर जीरो विकेट, रियाज ने चार ओवर में सैंतीस रन देकर दो विकेट, उस्मान कादिर ने तीन ओवर में 24 रन देकर एक विकेट, हफीज़ ने एक ओवर में सात रन देकर जीरो विकेट। इस प्रकार जिम्बाब्वे ने पहले खेलते हुए पाकिस्तान के सामने एक सौ सत्तावन रनों का टारगेट रखा। पाकिस्तान की टीम जब एक सौ सत्तावन रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो हालांकि उनका जो पहला विकेट था वो थोड़ा जल्दी गिर गया, लेकिन उसके बाद उन्होंने संभल कर खेला और ये मैच आसानी से जीत लिया। दोस्तों पाकिस्तान का पहला विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 36 रन पर गिरा, जो कि फ़खार जमान के रूप में था। फ़खार जमान ने आउट होने से पहले 12 गेंदों पर शानदार 19 रन बनाए, दो चौके और एक छक्के की मदद से, और इनका विकेट मुजरबानी ने लिया। इसके बाद पाकिस्तान का दूसरा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर बासठ रन पर गिरा, जो कि हैदर अली के रूप में था। हैदर अली ने आउट होने से पहले आठ गेंदों पर सात रन बनाए, एक चौके की मदद से, और इनका विकेट नगरवा ने लिया। इसके बाद पाकिस्तान का तीसरा विकेट एक काफ़ी अच्छी पार्टनरशिप के बाद हुआ, जो कि 80 रनों की पार्टनरशिप थी। दोस्तों ये बाबर आजम और जो दूसरा प्लेयर था मोहम्मद हफीज़, उनके बीच में हुई। पाकिस्तान का तीसरा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 142 रन पर गिरा, जो कि कप्तान बाबर आजम के रूप में था, और आज वो खेले भी कप्तानी पारी और काफ़ी अच्छा खेले। उन्होंने केवल 55 गेंदों पर धुआंधार बयासी रन बनाए, नौ चौके और एक छक्के की मदद से, और उनका विकेट चटारा ने लिया। इसके बाद पाकिस्तान का चौथा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर एक सौ छप्पन रन पर गिरा, जो कि मोहम्मद हफीज़ के रूप में था। दोस्तों मोहम्मद हफीज़ ने आउट होने से पहले शानदार 32 गेंदों पर 36 रन बनाए, तीन चौके और एक छक्के की मदद से, और इन्हें मुजरबानी ने बोल्ड किया। दोस्तों जीत का जो श्रेय है वो तो बाबर आजम और मोहम्मद हफीज़ को ही जाता है बैटिंग की तरफ से, क्योंकि उन्होंने जो खेली उसके बाद दूसरे प्लेयर्स को इतनी मेन भूमिका नहीं निभानी थी, इन्होंने ही जीत के बिल्कुल करीब पहुंचा दिया था। इसके बाद पाकिस्तान का कोई विकेट नहीं गिरा और पाकिस्तान की तरफ से खुशदिल शाह चार गेंदों पर पाँच रन बनाकर नोट आउट रहे एक चौके की मदद से। मोहम्मद रिजवान तीन गेंदों पर जीरो रन बनाकर नोट आउट रहे, कोई चौका कोई छक्का नहीं। और दोस्तों इस प्रकार पाकिस्तान ने बड़े ही आराम से 18.5 ओवर में केवल चार विकेट खोकर एक सौ सत्तावन रन बना लिए और ये जो पहला ट्वेंटी ट्वेंटी था इसमें छः विकेटों से जीत हासिल कर ली और एक जीरो से बढ़त भी बना ली तीन ट्वेंटी ट्वेंटी की सीरीज़ में। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान जो ओडीआई सीरीज हुई थी जिम्बाब्वे के साथ वो दो एक से जीत भी गया था। अब ट्वेंटी ट्वेंटी देखते हैं कौन जीतता है। हालांकि उन्होंने पाकिस्तान ने एक जीरो से बढ़त बना ली है। दोस्तों आज जिम्बाब्वे की बॉलिंग में कोई दमखम नहीं था, कोई उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर नहीं बनाया, कभी भी ऐसा नहीं लगा कि वो पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर बना रहे हैं। एक नॉर्मल बिल्कुल ही एवरेज बॉलिंग थी उनकी। दोस्तों जिम्बाब्वे की तरफ से मधवीरे ने एक ओवर डाला, आठ रन दिए और जीरो विकेट। ब्लेसिंग मुजरबानी ने तीन पॉइंट पाँच ओवर में छब्बीस रन देकर दो विकेट। टेंडाई चटारा ने तीन ओवर में पच्चीस रन देकर एक विकेट। रिचर्ड नगरवा ने चार ओवर में सैंतीस रन देकर एक विकेट। टेंडाई चिजोरो ने चार ओवर में छब्बीस रन देकर जीरो विकेट। सीन विलियम्स ने एक ओवर में ग्यारह रन दिए और जीरो विकेट। सिकंदर रजा ने दो ओवर में उन्नीस रन देकर जीरो विकेट। इस प्रकार आज का मैच पाकिस्तान ने बड़ी ही आराम से छः विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों आज का मैच बड़ा ही रोचक था क्योंकि इतना तो ज़्यादा नहीं लेकिन काफ़ी संघर्ष वाला मैच ज़रूर था। दोस्तों दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव जो भी क्रिकेटर लवर्स हैं उनके साथ इसे शेयर करें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या जिम्बाब्वे की टीम आने वाले ट्वेंटी जो बच गए दो ट्वेंटी ट्वेंटी मैच में उसमें वापसी कर पाएगी और या पाकिस्तान वनडे मैच की तरह ये सीरीज़ भी जीत जाएगी। जो भी आपकी राय हो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।